हेलो एवरीवन, मैं Amit Thakur और आज की इस वीडियो में हम सीखेंगे कि Gem Portal पे कैटलॉगिंग मैनेजमेंट सर्विस की कैसे करें। अभी तक मैंने प्रोडक्ट के बारे में तो काफ़ी चीज़ें बताई हुई है कि प्रोडक्ट की लिस्टिंग कैसे की जाए, उसमें बिड कैसे किया जाए, प्रोडक्ट के बारे में सारी डिटेल बता चुका हूँ, लेकिन अभी तक हमने सर्विस की नहीं बताया। तो अब हम सर्विस के ऊपर आ गए हैं। अब हम सर्विस के टॉपिक स्टार्ट करेंगे। आज पहला टॉपिक है हमारा सर्विस की लिस्टिंग कैसे करनी है। सबसे पहला मोटिव ये होता है, अगर आप सर्विस प्रोवाइडर है तो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, अगर नहीं भी है तो Gem Portal पर बहुत सारी सर्विसेज ऐसी है जिस पे आप सर्विसेज प्रोवाइड करके, ये सर्विसेज प्रोवाइड करके भी अच्छे खासे पैसे कमा सकते हैं। ठीक है, तो चलिए इसके लिए स्टार्ट करते हैं वीडियो, टाइम ना वेस्ट करते हुए। सबसे पहले तो क्या करना है, हम सभी को पता है, अपना अकाउंट लॉगिन कर लेना है। आप अपना अकाउंट लॉगिन कर लेना, यूजर आईडी पासवर्ड डाल के। अकाउंट लॉगिन करने के बाद हमारा इस तरह का डिस्प्ले आता है। इस तरह का डिस्प्ले आने के बाद आप क्या करना है, कैटलॉग पे जाइएगा। कैटलॉग पे जाने के बाद आपको सर्विसेज पे क्लिक करना है। सर्विसेज पे क्लिक करने के बाद ऐड न्यू ऑफरिंग पे आपको क्लिक कर देना है। ठीक है, ऐड न्यू ऑफरिंग पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस तरह की डिस्प्ले आएगी। डिस्प्ले आएगी। इसमें आपको क्या करना है, यहाँ से अपनी सर्विस सेलेक्ट करनी है। अगर इसमें से कोई सी आपकी सर्विस है तो ठीक है, नहीं तो यहाँ से आप view all category all services कर सकते हैं। और यहाँ पे जो है ये आइकन है आपका, आपकी अपनी खुद की कैटेगरी आप कैसे फाइंड करें, जो आप ऑफर कर रहे हैं वो कैसे निकालें। और आप इस चार्ट में से भी नहीं देखना चाहते तो आपको यहाँ सर्च बॉक्स मिल जाएगा। इस सर्च बॉक्स में टाइप कर देना अपनी सर्विस का टाइप, तो आपका सर्विस आपके सामने आ जाएगा। अब बात आती है, मान लीजिए आपकी सर्विस अवेलेबल ही नहीं है, हमने सर्चिंग कर लिया, अपनी सर्विस ढूंढ ली, सब कुछ कर लिया, लेकिन वो Gem Portal पे जो हम सर्विस प्रोवाइड करते हैं वो सर्विस अभी तक शो नहीं हो रही। तो उसके लिए क्या करें, तो उसके लिए देखिए यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल जाता है, यहाँ पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करते के साथ आपके पास इस तरह का कुछ रिक्वेस्ट मैनेजमेंट का ओपन होगा। यहाँ पे आप रिक्वेस्ट टाइप सेलेक्ट कर लेना और यहाँ पे जनरेट रिक्वेस्ट कर देना। उसके बाद क्या होगा, जेम की टीम वेरीफाई करेगी, चेक करेगी, उन्हें लगता है हाँ इस सर्विस को एड ऑन करना चाहिए, तो उस सर्विस को एड ऑन कर देगी और फिर आपकी सर्विस स्टार्ट हो जाएगी। ये तो बात होगी सर्विस अगर नहीं है तो। अब स्टार्ट होते हैं हम सर्विसिंग पे। सर्विस पे हमने हाउसकीपिंग सर्च किया, हाउसकीपिंग सर्च करने के बाद हमारी सर्विसेज आ गई। ये हमारी हाउसकीपिंग में इस ये पांच तरह की सर्विसेज होती है, housekeeping, cleaning, garbage bag collection वगैरह, ये कलेक्शन वगैरह, hiring hiring services, pest control, ये सारी हाउसकीपिंग में आ जाती है। तो इनमें से जो भी आप प्रोवाइड करते हो उसको आप सिलेक्ट कर लोगे सिंपली। ठीक है, उसको सिलेक्ट करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह की डिस्प्ले आएगी। इन सभी डिस्प्ले में आपको फिल कर देना है। फिल करने के बाद वैलिडेट कर देना है। फिल करने के लिए <clears throat> फिल करके वैलिडेट कर देना है। सबसे पहले आपको क्या करना है, डिस्क्रिप्शन पे क्लिक करना है। डिस्क्रिप्शन आएगी, डिस्क्रिप्शन आपको रीड कर लेना है। ये एडिटेबल नहीं होती, आपको डिस्क्रिप्शन पर चेक चेक कर लेना है। ठीक है, उसके बाद आपका ये सर्विस लीगल एग्रीमेंट होगा। इसमें एग्रीमेंट में आप पूरा एग्रीमेंट ढंग से रीड कर लेना। अगर आप इस सर्विस को एक्टिवेट करते हो तो आपके को क्या क्या सर्विस प्रोवाइड करनी होगी, क्या क्या आपके टर्म्स एंड कंडीशन होनी चाहिए, इसमें सब कुछ मेंशन किया होगा। पूरा एग्रीमेंट एग्रीमेंट ध्यान से जरूर पढ़ना पूरा का पूरा, चाहे किसी भी सर्विस को आप एक्टिवेट करते हो। ठीक है, ये हो गया। इसके बाद आपको क्या करना है, एक्सपीरियंस में अगर आपके पास कोई एक्सपीरियंस है, आपने ऑलरेडी गवर्नमेंट सेक्टर्स में सर्विस प्रोवाइड की हुई है और उनके आपके पास वर्क ऑर्डर है या कॉन्ट्रैक्ट कॉपी है, तो यहाँ पे वो आप एड ऑन कर करके सभी कॉपियाँ आप इस पे प्रोजेक्ट पे क्लिक करेंगे। प्रोजेक्ट पे क्लिक करने के बाद ऐड ऑन करेंगे। ऐड ऑन कर करके सारे उसकी डिपार्टमेंट का नाम, order ID, current project status, completed है, इनकम्प्लीटेड है, प्रोजेक्ट का वैल्यू, जो भी ये सारे कॉलम फिल कर देंगे। यहाँ पे इसका सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट आपको लगा देना है, जैसे गवर्नमेंट का आपका जो कॉन्ट्रैक्ट कॉपी होती है, ऑर्डर कॉपी की जैसे कहते हैं, उसका आपको मिली होगी, वो लगा देनी है, ठीक है। एक है तो एक कर दीजिए, एक से ज़्यादा है तो आप एड एड करके सारे कॉन्ट्रैक्ट ऑर्डर लगा सकते हो। कॉन्ट्रैक्ट ऑर्डर लगाने से आपको बेनिफिट काफ़ी अच्छा होता है, आपके बिड में आप क्वालिफाई में जल्दी पास होते हो, वैसे डायरेक्ट परचेज में भी हो जाता है। और हाँ, Services का डायरेक्ट परचेज भी कैसे किया जाता है वो भी मैं बताऊंगा नेक्स्ट वीडियोस में। अभी तो बस यही कर रहे हैं हम, कैसे Services की लिस्टिंग करनी है, ये हो गया। इसके बाद हमारा आ जाता है रेट शीट। रेट शीट सबसे इंपॉर्टेंट है, ठीक है। रेट शीट में हमें क्या करना होता है, रेट फिल करना होता है। तो यहाँ पे टाइप ऑफ सर्विस में मैं सजेस्ट करूंगा आप सिलेक्ट ऑल कर लेना, सारी आ जाएगी, सब में सिलेक्ट ऑल ऑल करके यहाँ पे मैक्सिमम एरिया कितना आप, मिनिमम एरिया कितना आप कॉन्ट्रैक्ट लोगे वो डालना है, मैक्सिमम कितना लोगे, आगे एक दो स्टेप और है वो कवर कर लेना, ठीक है, वो सारी कर देनी है, मिनिमम मैक्सिमम सारा फिल कर लेना है, ये सारी चीज़ फिल कर देनी है। उसके बाद आपके पास कोई सर्टिफिकेट है तो लगा दो, नहीं है तो ये रिलेवेंट नहीं है। ये ज़्यादातर आपका कैटरिंग का सर्विस जो होता है उसमें आपको सर्टिफिकेट लगाना मैंडेटरी है। तो सबसे मेन होता है रेट कार्ड वाला। रेट कार्ड आप जरूर ढंग से भरना, मैक्सिमम आप ज़्यादा से ज़्यादा डालना, क्यों कभी कभी क्या होता है हम मैक्सिमम यहाँ पे डालते नहीं है पूरे, और हमारे पास कोई बड़ा ऑर्डर दिखता है, अब उसको जब हमें उस बिड में पार्टिसिपेट करना होता है या कुछ करना होता है तो हम सर्विस को एडिट नहीं कर सकते। यहाँ पे सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये है, आपने एक बार जो लिस्टिंग अपडेट कर दी तो वो अप्रूव होने में एक तो दस दिन लेती है पूरा, ठीक है, विद इन सेवन डेज के अंदर अंदर, पहले फाइव डेज था, अब सेवन डेज के अंदर अंदर तो ये लाइव होगी। और लाइव भी होने के बाद इसकी एक टाइम लिमिट होती है, उस टाइम लिमिट से पहले आप उसमें कुछ करेक्शन नहीं कर सकते। तो सोच समझ के रेट कार्ड अच्छे से बनाइएगा, इसमें जल्दीबाजी मत कीजिएगा, रेट कार्ड में तसल्ली से रेट कार्ड बनाना है आपको। यहाँ पे कोई सर्टिफिकेट है तो वो डालिए, नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं है, आप बस इसको वैलिडेट एंड सेव करके छोड़ दीजिए। वैलिडेट एंड सेव पे आपको क्लिक कर देना। वैलिडेट एंड सेव करते के साथ आपका क्या होगा, सर्विस पेंडिंग फॉर वेरिफिकेशन में चली जाएगी। अब वो कैसे जाएगी वो मैं दिखा देता हूँ आपको कैसे दिखेगा आपको। यहाँ पे हम आएंगे Services में आएंगे, सर्च माई ऑफरिंग Services, ठीक है, जैसा मैंने आपको पीपीटी में से बताया ये वाली सर्विस है, लेकिन ये अभी लाइव नहीं हुई। ये Services के केस में क्या होता है, लाइव तुरंत नहीं होती। यहाँ पे देखिए this services catalog is pending for approval, ये अभी पेंडिंग है अप्रूवल के लिए। अब क्यूसीआई की टीम इसको वेरीफाई करेगी, पूरा वेरीफाई करके चेक करेगी आपने सब कुछ एक्यूरेट डाला है, सब कुछ ठीक है, तो इसको within ten, ten to seven days के अंदर अंदर इसको आपका लाइव कर देगी। लाइव करने के बाद आप बिड में पार्टिसिपेट कर सकते हैं, आपका ऑलरेडी कहीं कॉन्ट्रैक्ट चल रहा है तो उनसे आप डायरेक्ट डायरेक्ट परचेज भी करा सकते हैं। Services की डायरेक्ट परचेज भी होती है। अभी लोगों को, बहुत से लोगों को यही नहीं पता कि Services का डायरेक्ट परचेज भी होता है। Services का डायरेक्ट परचेज भी होता है, वो भी मैं बताऊंगा कैसे किया जाता है Services का डायरेक्ट परचेज। तो आज का तो बस इतना ही था। I hope video पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर करना मत भूलना। और आप अगर हमारी पेड Services का यूज़ कर इस्तेमाल करना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन में आपको हमारे कॉन्टैक्ट नंबर मिल जाएंगे, आप उस पर कॉन्टैक्ट करके हमारी पेड Services का इस्तेमाल कर सकते हैं।